इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं कि मार्केट के अंदर हम वॉल्यूम कैसे निकालें, वॉल्यूम को सर्च कैसे करें। अरे पता कैसे लगेगा मार्केट के अंदर वॉल्यूम है या नहीं है। स्पेशली दो केसेस, बैंक निफ्टी और निफ्टी, ध्यान से समझना। एक गोल्डन इंडिकेटर आपको बताने वाला हूं जिसके अकॉर्डिंग पता लग जाता है वॉल्यूम मार्केट में है या नहीं है। वॉल्यूम क्या होती है? पहली बात तो कैंडल की strength is not equal to volume. Example के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे मार्केट के अंदर ना एक बहुत बड़ी ये ग्रीन कैंडल बनी और एक छोटी सी यहां पे रेड कैंडल बनी, तो क्या आप इसके हिसाब से बता सकते हो कि किसके अंदर ज्यादा ज्यादा वॉल्यूम है? हम इसको देख के नहीं बता सकते, हम इस कॉन्सेप्ट को देख के नहीं बता सकते मार्केट में किस कैंडल के अंदर ज्यादा वॉल्यूम है। क्यों क्यों नहीं बता सकते सर? क्लियरली देखो ना, क्लियरली देखो, ये बड़ी कैंडल बनी है, ये छोटी कैंडल बनी है, इसके अंदर वॉल्यूम ज्यादा होगी। ये हमेशा ट्रू नहीं होता, यही तो मैं बात समझाना चाह रहा हूं आपको। तो बैंक निफ्टी निफ्टी का एनालिसिस करते समय आपको क्या करना है वो मैं बता रहा हूं। आपको सिंपली पहले तो एक चार्ट खोल लेना है। बैंक निफ्टी के लिए आपको यहां पे जाना है बैंक निफ्टी इंडेक्स फ्यूचर्स पे। बैंक निफ्टी का फ्यूचर चार्ट आपको खोल लेना है और इंडिकेटर टैब में जाना है, यहां पे सर्च करना है O S P L, O S P L volume community edition 054। जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, ध्यान से समझना दोस्तों, जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक करोगे ऑप्टिमल वॉल्यूम मैं आपको बता देता हूं ऑप्टिमल वॉल्यूम किसको बोलते हैं। ऑप्टिमल वॉल्यूम जो हमने फाइव स्टार ट्रेडिंग सेटअप में बताया भी था, बैंक निफ्टी के अंदर ऑप्टिमल वॉल्यूम होती है 50 के प्लस। सिमिलरली nifty50 के अंदर ऑप्टिमल वॉल्यूम होती है 125 के प्लस। मतलब एक लाख पच्चीस हजार से ज्यादा अगर वॉल्यूम निफ्टी के अंदर आ रही है किसी एक कैंडल में, वॉल्यूम पूरे चार्ट में नहीं आती, एक कैंडल में आती है, तो वो अच्छी वॉल्यूम मानी जाएगी। सिमिलरली बैंक निफ्टी के अंदर अगर पचास हजार से ज्यादा वॉल्यूम आ रही है किसी एक कैंडल में, वो बताऊं क्या बताता है, वो बता रही, वो बता रहा है कि एक मार्केट का कन्विक्शन है। अगर ग्रीन वॉल्यूम कैंडल्स बन रही है मार्केट का कन्विक्शन है ऊपर जाने का, अगर रेड कैंडल वॉल्यूम्स बन रही है मार्केट का कन्विक्शन है नीचे जाने का। लॉजिक समझ गए? तो ये ऑप्टिमल वैल्यू कहां से ढूंढे? आपको क्या करना है, बैंक निफ्टी का इंडेक्स फ्यूचर पे आना है, इसको नोट कर लिया, बैंक निफ्टी के इंडेक्स फ्यूचर पे आना है और ओएसपीएल वॉल्यूम लगा लेना है। अब यहां पे आपको सेटिंग में दिख रहा होगा वॉल्यूम, कुछ नहीं सेटिंग कुछ नहीं छेड़नी। आप ये देखो निफ्टी की setting high volume setting already लगा रखी है one lakh twenty five thousand, bank Nifty की लगा रखी है फिफ्टी थाउजेंड। अब जो दोस्तों ध्यान से समझो, जब जब मार्केट के अंदर ये ग्रीन, डार्क ग्रीन, ये ये नियॉन ग्रीन बन जाएगा, इसका मतलब मार्केट ने वहां पे वॉल्यूम दे दी है। आप थोड़ा सा पीछे जाओ, तीन मिनट के टाइम फ्रेम पे देखना प्लीज इसको, मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूं, कोई भी इसमें कोई और टाइम फ्रेम ना देखे, वॉल्यूम हमें तीन, थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पे देखनी है। ये भी मैं आपको बता देता हूं, वॉच एट, ये प्लीज नोट कर लो, watch at three minute time frame only. Three minute time frame पे आपको ये वॉल्यूम देखनी है। वॉल्यूम पांच मिनट टाइम फ्रेम पे मत देखने लग जाना, तीन मिनट के टाइम फ्रेम पे वॉल्यूम देखनी है। क्यों देखनी है भाई? बनाए हुए रूल्स है मेरे, जो मैं आपको रूल बता रहा हूं उसको समझो। दोस्तों यहां पे दो ग्रीन वॉल्यूम आई थी, इसका मतलब क्या है?
यहां पे कितनी वॉल्यूम थी, यहां पे दिखना शुरू हो जाएगा 51.78, यहां कितनी थी 47.86, तब भी बहुत ज्यादा है। यहां कितनी थी 65.76। जैसे ही 50 के के मार्क को ये क्रॉस कर देगा बैंक निफ्टी का इंडेक्स फ्यूचर आपको यहां पे दिखने लग जाएंगी। ये स्पॉट चार्ट पे नहीं चलता, ये स्पॉट चार्ट पे नहीं चलता। अब देखो, अब ध्यान से समझना, मैंने क्या बताया, इस पर्टिकुलर कैंडल मैंने बताया था, ये देखो इस पर्टिकुलर कैंडल के अंदर आप कहोगे सर इस पर्टिकुलर कैंडल के अंदर तो बहुत ज्यादा वॉल्यूम है, इसके अंदर कम वॉल्यूम है, बट हम सिर्फ इन कैंडल्स को देख के पता नहीं लगा सकते। आप यहां देखो 28 दिसंबर की 921 के अंदर कितनी वॉल्यूम है 43, और यहां पे रेड की वॉल्यूम है 43.36। यही कारण था यहां से मार्केट नीचे आने की कोशिश कर रहा था। अब यहां पे सुबह से लेकर अभी तक यहां कोई वॉल्यूम दिख रही है आपको? बोलो यस और नो। आरएसआई डाइवर्जन रैली वर्क बताऊंगा करण, वो भी एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। यहां पे कोई आपको सिग्निफिकेंट वॉल्यूम दिख रही है? बोलो यस और नो, जल्दी बताओ। आप हमें दिख ही नहीं रही। जब भी मार्केट के अंदर वॉल्यूम नहीं होती है तब मार्केट बताऊं क्या करता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, एसएल हिट करता है सिर्फ। जब मार्केट के अंदर वॉल्यूम होती है, सर क्या बात कर रहे हो, और कोई ऑप्शन दिखाओ कहां दिख रहा है, हर जगह तो वॉल्यूम नहीं दिख रही। तो दोस्तों वॉल्यूम दिन के शुरुआत में आती है, एंड में आती है और दिन के बीच में भी आती है। देखो कभी कभी ये ओएसपीएल वॉल्यूम जब आपके पास 60 प्लस पहुंच गई, देखो मार्केट ने वहां से कितना अच्छा जंप दिया, यहां पहुंच गई, इसका मतलब बताऊं क्या है, कंफर्म हो गया भैया, हाँ कंफर्म हो चुके हैं, अब मार्केट ऊपर जाएगी, बुलिश है। यहां पे पिछले कई दिनों से, पिछले कई दिनों से ग्रीन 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 ग्रीन, सिर्फ ग्रीन वॉल्यूम चमक रही है, रेड वॉल्यूम चमक ही नहीं रही। और उसका रीजन यह है कि मार्केट चढ़ती जा रही है, चढ़ती जा रही है। क्या आपको लॉजिक समझ आया? बोलो यस और नो। अभी तक समझ आया? अब इसको अगर निफ्टी के अंदर अप्लाई करना सीखना है तो यहां पे क्या करना है, यहां पे हमें निफ्टी का फ्यूचर चार्ट लगाना है। निफ्टी के फ्यूचर चार्ट को बोलते हैं एसएनपी निफ्टी इंडेक्स फ्यूचर। इसमें क्या करेगा वो, इसमें आपके पास वॉल्यूम 50 के नहीं, इसमें वॉल्यूम आपके पास 50, 125 के के हिसाब से वो देना शुरू कर देगा। समझ पा रहे हो? 125 के के हिसाब से देना शुरू कर देगा। अब यहां पे देखो, अब आप खुद बताओ यार, वॉल्यूम बायर्स की ज्यादा है या सेलर्स की ज्यादा है? वॉल्यूम के अंदर ये ग्रीन ग्रीन दिख रहा है आपको, मैंने बताया नियॉन ग्रीन का मतलब क्या होता है, नियॉन ग्रीन का मतलब क्या होता है भैया, मार्केट की वॉल्यूम देखो, यहां पे 198 के, यहां पे 125 के, यहां पे 287 के, एक रेड भी बनी थी, एक रेड भी बनी थी, बट उसके बाद लास्ट में मार्केट क्लोज हुई ग्रीन वॉल्यूम्स के साथ, और उसका नतीजा आप देख सकते हो मार्केट का क्या अच्छा अप ट्रेंड गया आज। लॉजिक समझ पा रहे हो? यहां पे बायर जीत रहे हैं या सेलर जीत रहे हैं? ऑब्वियसली बायर जीत रहे हैं। सर यहां पे तो एक रेड कैंडल बन गई, बट यार रेड कैंडल की कंटिन्यूएशन नहीं हुई। इसको हम टू कैंडल थ्योरी के नाम से जाते हैं, जानते हैं, वो मैं लाइव मेंटरशिप में आपको सिखा दूंगा, don't worry. Volume का सेशन अब इतना ही रखता हूं। ओएसपीएल वॉल्यूम एक वरदान है उस हर एक व्यक्ति के लिए जो मार्केट के अंदर वॉल्यूम को चेक करना चाहता है। ओएसपीएल वॉल्यूम बैंक निफ्टी और निफ्टी के फ्यूचर चार्ट में चलती है, स्पॉट चार्ट में नहीं चलती। बस इस बात को हमेशा ध्यान रखना, ठीक है जी।